कि हैं लो फ्रेंड आज मैं आपको एक पैटर्न सिखाने जा रही हूं बॉर्डर डिजाइन यह बॉर्डर डिजाइन आप छोटी बेबी के स्वेटर में डाल सकते हो यह बहुत सुंदर लगती है यह दो कलर की डिजाइन से बनती है धागे से बनती है और मैं आपको बना के दिखा रही हूं यह किस तरीके से बनाई जाती है और यह दो कलर के दागे से बना सकते हो आप और छोटी बेबी के लिए बॉइ के लिए गल्स के लिए बहुत संदर लगता है देखो मैं किस तरीके से बना रही हूं फोर फंदों का बना रहा है मैंने फोर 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 फॉर पहले मैं पहली फंदे डालने के बाद पहली सिलाई इसी तरीके से पूरी निकाल लेती हूं उल्टी उल्टी पूरी सिलाई निकाल लेती हूं इस तरीके से मैंने पूरी सिलाई निकाल लेती है अब मैं आपको पैटर्न सिखाना सुरू करूंगी पहले मैं एक फंदा एजिस्टी निकाल दूंगी इस तरीके से एक फंदा निकालने के बाद मैं दो फंदे पीछे को सीधे बिनूंगी एक, दो फिर यहाँ पे हम जो कलर का धागा दूसरा लगाना चाहते हैं उसे लगाएंगे मैं तो यहाँ पे बलेक कलर का धागा लगा रही हूँ इसके पीछे मैं दो फंदे बलेक से बिनूँगी पहले मैंने एक फंदा एजिस्टी निकाला और दो फंदे सीधे बिने आप दो फंदे मैं बलेक से बिनूँगी एक, दो दो फंदे बलेक से बिनने के बाद फिर मैं दो फंदे रेट से बिनूँगी एक, दो फिर मैं दो फंदे बलेक से बिनूँगी एक, दो फिर दो फंदे मैं रेट से बिनूँगी एक दो इसी तरीके से डिजाइन बनेगी पहली सिलाई इस तरीके से एक दो और एक एन दो और एक फंदा एज स्टीज इस तरीके से निकाल देना है अब उल्टी सिलाई को इनी फंदों को रिफीट करना है रेड का रेड और उल्टी उल्टी और रेड का रेड वाले को रेड से बिनना है और ब्लेक वाले को ब्लेक से बिनना है इस तरीके से यहाँ पर कोई चेंज नहीं करना दूसरी शिलाई हमें उल्टी ऐसी निकाल देनी है इस तरीके से इस तरीके से मैंने दूसरी शिलाई भी कम्प्लीट कर दी है अब हमारी तीसरी शिलाई आगी और दीसरी शिलाई में हम चेंज करेंगे पहले पहला पंदा थे हमारा कुछ ने पहला एज़िस्टीश है वह निकल जाएगा अब हम जो हमने पहले पंदे दो ल्याट से भीन थे अब उसको हम दो ब्लैक से भिन हगी इस तरीके से और जो ब्लैक से बिना था उसको हम रेड से बिन लगे एक दो दो बंदे रेड से बिन लगे और फिर जो यहाँ पर रेड से बिना था उसे ब्लैक कर देंगे अब चेंज हो जाएगा जो रेड था उसे ब्लैक और जो ब्लैक था उसे रेड इस तरीके से इसी तरीके से हमने पूरी श्लाई complete कर लिए तीसरी श्लाई भी complete होगी अब 34 राई उल्टी श्लाई उसको हम जो red है उसे red से निकाल देंगे और जो black है उससे black निकाल देंगे इस तरीके से यह black है तो हमने black से बिन लिया यहां पर कोई चींजिस नहीं होगी इसको रैड से मिन लंगे और इसको ब्लैक से इस तरीके से मारे चौतिशिक लाई भी कंप्लीर होगी अब हम आएगे पांच्वी लाई पांच्वी लाई इम मैं क्या करेंगे जो हमने जो यहां पे हमने एक ड है। इस तरीके से हम पूरी शिलाए हम इस ये तरीके से निकाल लेंगे ये बिनने के बाद बहुत संदर लगती है और बच्चों को तो भी बहुत संदर लगती है बच्चों पर बहुत जाल अज़स्ती भी है अब हमारी ये सिलाई भी कम्प्लीट हो गई अब हम बॉर्डर की लास्ट सिलाई में आगे एक पैटन हमारा कम्प्लीट हो गया है अब हम लास्ट बॉर्डर की उल्टी सिलाई और लास्ट सिलाई है ये एक पैटन कम्प्लीट होने के होने वाला है इस तरीके से ये कुछ इस तरीके से बन के आता है और बनने के बाद ये इस तरीके से दिखता है बहुत सुन्दर जी आइन है ये डीजाइन इस तरीके से बन के आएगा और ये आपकी स्वेटर में अपलाया कर तो बहुत सुन्दर लगती है फ्रेंड आपको मेरी डिजैन पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें थैंक यू फ्रेंड